समर्स में अगर आप एकदम बढ़िया COMPLIMENTING टाइप fragrance अगर ढूंढ रहे हैं, वो भी budget पे, यानी कि 15 से 1600 के अंदर जो पॉपुलर मिडल ईस्टर्न ब्रांड से होते हैं, तो ये छह perfumes आपको ज़रूर ट्राई करना पड़ेगा। तो इन छह perfumes जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखना विदाउट स्किपिंग। तो सलाम दोस्तों, welcome back to my channel. उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया ही होंगे। तो आज हम बात करेंगे तीन Middle Eastern brands, Riffs, Lattafa, Ard Al Zaafaran और Paris Corner. चार ब्रांड्स हुए यहाँ पर। तो चलिए शुरू करते हैं नंबर छः पे, जो lattafa की तरफ से आएगा, जिसका नाम है lattafa हयाती, जो पैको रबान इनविक्टस विक्ट्री का बहुत बढ़िया क्लोन माने जाते हैं। इनविक्स तो, इनविक्टस तो आप जानते ही हैं, इसका अलग से रिव्यू मैंने कर चुका हूं, आप मेरे हिंदी चैनल देख सकते हैं। इनविक्टस का बॉटल बहुत पॉपुलर है, बहुत पुराना रिलीज़ है। इनविक्टस विक्ट्री जो है उनका नया रिलीज़ है, तो उसका क्लोन माना जाता है। इनविक्टस डीएनए तो हर किसी को पसंद आता था। अब आप सूख सूख के बोर हो चुके हैं तो अलग बात है, लेकिन मास प्लीजिंग, क्राउड प्लीजिंग माना जाता है, तो ये उसका क्लोन माना जाता है। बहुत बढ़िया क्लोन है, स्वीट है थोड़ा सा टोंका वेनिला के वजह से, लेकिन समर के लिए बिल्कुल सूट करता है। परफॉर्मेंस भी इसका ठीक ठाक है, दो घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और आठ से नौ घंटे तक इसका लास्टिंग कपड़ों पे। नंबर फाइव पे आएगा Paris Corner पेंडोरा की तरफ से, जिसका नाम है एन्चेंटेड ओ इंटेंस, जो light blue intense Dolce Gabbana का बहुत बढ़िया क्लोन है। इसका भी रिव्यू मैंने साइड बाय साइड ओरिजिनल से कंपेयर कर चुका हूँ, वहाँ पे पड़ा है वो सब, मैंने वीडियो के लिए नहीं लिया क्योंकि बहुत सारे perfumes जब यहाँ पे रखता हूँ तो एक दो गिर जाता है, तो ये रिस्क लेना नहीं चाहता था। अगर फुल रिव्यू देखना चाहते हैं तो आप मेरे हिंदी चैनल पर ही देख सकते हैं। Light blue intense Dolce Gabbana का बहुत बढ़िया क्लोन, एकदम फ्रेश एक्वाटिक सॉल्टी वाइब, लेकिन वो सॉल्टी एक्वाटिक वाइब ओरिजिनल से कंपेयर मत करना, वो वाला बात आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। लेकिन फिर भी क्लोनिंग वाइज यानी कि इंस्पिरेशन वाइज बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। Thousand five hundred, thousand six hundred के बीच में ही आपको मिल जाएगा। एकदम समर के लिए बढ़िया perfume है। प्रोजेक्शन भी इसका दो घंटे तक रहता है और सात से आठ घंटे तक इसका लास्टिंग। नंबर चार पे आएगा बुल्गारी का अमारा नाम से एकदम बहुत पॉपुलर fragrance है, ऑरेंज एक्वाटिक वुडी fragrance. ये आपको बिल्कुल सेम वाइब देगा। ये भी Paris Corner पेंडोरा की तरफ से आता है, एमोरिस्ट नाम से। यहाँ पे बस यही फ़र्क है कि ऑरेंज थोड़ा सा स्वीट है ओरिजिनल से कंपेयर किया तो, लेकिन एकदम बढ़िया लास्टिंग और एकदम बढ़िया परफॉर्मेंस भी देता है। दो से ढाई घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और आठ घंटे तक इसका लास्टिंग भी रुकता है। लेकिन मिलते ही इसको जज मत करना, क्योंकि मुझे ये वाला लास्टिंग दो महीने के बाद लगा था। बहुत बढ़िया ऑप्शन है समझ के लिए, अगर आप ऑरेंज एक्वाटिक टाइप fragrance पसंद करते हैं तो ये ज़रूर ट्राई करना। नंबर तीन पे आएगा lattafa का फखर, जो ई का वाई edt का बहुत बढ़िया क्लोन है, एकदम green apple sage type fragrance, थोड़ा सा एक्वाटिक भी लगेगा लेकिन टिपिकल एक्वाटिक fragrance नहीं है। ग्रीन एप्पल और सेज और बेस में आपको वुडी नोट, बहुत बढ़िया ऑप्शन है। 1500 के अंदर मिल सकता है आपको। रेट इधर उधर थोड़ा बढ़ सकता है, कभी गिर सकता है, ये मेरे हाथ पे नहीं है दोस्तों, लेकिन जो भी मैंने fragrance चुना हूँ यहाँ पे 1600 यानी कि 1600 के अंदर ही मिलना चाहिए और समझ के लिए एकदम COMPLIMENTING टाइप ही है। ये वाई एस एल वाई का बहुत बढ़िया क्लोन है। वाई एस एल वाई तो आप जानते ही है, एप्पल सेज नोट बहुत लोगों को पसंद आता है, तो ये ऑलमोस्ट 80-85% सिमिलर ही लगता है edt से। बहुत बढ़िया ऑप्शन, परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक है, दो घंटे तक उसका प्रोजेक्शन और सात से आठ घंटे तक इसका लास्टिंग। शुरुआत में उतना नहीं मिलेगा, दो तीन महीने सेटल होने के बाद इसका परफॉर्मेंस और भी बढ़िया बन जाता है। नंबर दो पे आएगा riffs की तरफ से कैफे नोआर। बहुत पहले मैंने इंग्लिश चैनल पर इसका बहुत तारीफ किया, किया था, क्योंकि आठ घंटे के बाद भी मुझे इससे कॉम्प्लीमेंट मिला था। सुना था कि ये रिफॉर्मुलेट हो चुका है, पता नहीं कुछ लोग मिलते ही जज करते हैं तो ये प्रॉब्लम भी हो सकता है, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि मिलते ही कोई भी fragrance को जज मत करना, खास करके फ्रेश टाइप सिट्रस fragrance थोड़ा टाइम सेटल होने के बाद ही परफॉर्म करता है। तो ये भी ऐसे ही हुआ था, मुझे कभी महसूस नहीं होता है जब मैं लगाता हूँ, लेकिन दूसरों को महसूस होता है। तो उस मामले में ये मुझे आठ घंटे के बाद भी कॉम्प्लीमेंट मिला था, तो ये समर के लिए एकदम COMPLIMENTING, एकदम परफॉर्मिंग टाइप समर scent ही कहूँगा। कुछ लोग इसको पैको रब्बान का प्योर एक्सेस से कंपेयर करते हैं, मुझे तो उतना लगा नहीं। ये थोड़ा सा फ्रेश, थोड़ा सा स्पाइसी अकॉर्ड पैशन फ्रूट जैसा फील देता है, लेकिन बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। नंबर वन पर जो मेरा पर्सनल फेवरेट है और इसमें कॉम्प्लीमेंट्स भी मिला था मुझे, वो आएगा lattafa शुक्रात, जो अरमानी का एक्वा डी जियो प्रोफुमो का बहुत ही बढ़िया ऑप्शन, लेकिन ये परफॉर्मेंस में उतना ज़्यादा नहीं है जितना मुझे अर्दल ज़ाफ़रान का जज़ब सिल्वर से लगा। अगर आप परफॉर्मेंस चाहते हैं तो जज़ब सिल्वर पे जाइए, अगर आप ब्लेंड वाइज COMPLIMENTING रिफाइनमेंट चाहते हैं तो lattafa शुक्रात पे जाइए। ये आपको 1400 के बीच में ही मिलेगा, ये आपको 1200, 1300 ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, लेकिन आप परफॉर्मेंस से मतलब रखते हैं तो ये ट्राई कीजिए। अगर आपको थोड़ा सा रिफाइनमेंट चाहिए तो ये ट्राई कीजिए। ये उतना परफॉर्मिंग लगा नहीं मुझे, लेकिन फिर भी ठीक ठाक है। दो घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और सात से आठ घंटे तक इसका लास्टिंग। ये थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, लेकिन इसका इंटेंसिटी जो भी है वो इससे बढ़िया है। तो ये हुआ छः perfumes जो समर के लिए एकदम सही रहेगा और COMPLIMENTING टाइप भी रहेगा और आपको सस्ते में भी मिल जाएगा, यानी कि 15 से 1600 के अंदर। तो चलिए ये हुआ आज का रिव्यू। अगर इनमें से कोई भी ट्राई किए हैं तो कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि, कि आपको कौन सा अच्छा लगा या फिर कोई और आप पसंद करते हैं तो वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।